देखिए टॉपिक है series LCR circuit. हमने इंडिविजुअल पढ़ लिया कि एल सर्किट क्या होता है, सी क्या होता है, आर क्या होता है, फिर ग्रुपिंग की एल सी क्या होता है, आर सी क्या होता है, एल आर क्या होता है। अब एल सी आर हम देखते हैं। देखिए क्या हो-, होता है। हमने कहा सपोज एक इंडक्टर है जिसका इंडक्टेंस एल है, एक कैपेसिटर है जिसका कैपेसिटेंस सी है और एक रजिस्टर है जिसका रेजिस्टेंस आर है। They are connected in series and they are connected with an AC source V is equal to V naught sine omega T. इससे हमने इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब सिंपल सी बात है कि जो भी करंट फ्लो होगी वो क्या ब्रेक हो रही, रास्ते में कहीं ब्रेक हो रहा है? नहीं हो रहा है। यानी कि सभी जितने भी कंपोनेंट हैं इनमें करंट कैसी रहेगी? सेम रहेगी। ये करंट कौन सी है? ये इंस्टेंटेनियस करंट है। आप ना शो करें तो बेहतर होगा, शो करें तो गलत नहीं है, ठीक है। तो देखिए एल के एंड्स के बीच में पोटेंशियल कितना है? वी एल है। और सी के एंड्स के बीच में कितना है? वी सी है। और आर के एंड्स में कितना है? वी आर है, ठीक है। क्यों क्यों क्या हो तो हो गई ना, वोल्टेज का मतलब एनर्जी होता है ना, एनर्जी पर यूनिट चार्ज। तो इसका मतलब जब चार्ज फ्लो हो रहा होगा तो अलग-अलग कंपोनेंट अपने हिसाब से एनर्जी, जैसे कहीं पर कहीं पेड़ा वेड़ा बढ़ते हैं, प्रसाद बंटना है, मान लीजिए किसी के यहाँ लड़का हुआ लड़की हुआ, लड्डू दिया हो तो कुछ लोग दो लड्डू उठा लेते हैं, ठीक है, है एक एक लड्डू लेकिन उठाएँगे दो लड्डू, तो प्रासिस कहेंगे जाओ, अब क्या करेगा, आप तुम्हारे हाथ से छुड़ा लेगा। तो यही अलग अलग लड्डू उठा लेते हैं। तो वी आर वी एल बराबर क्या होगा? वी एल बराबर क्या होगा? आई आर, आर यहाँ पर क्या है? एक्सएल, इसको क्या कहते हैं? इंडक्टिव रिएक्टेंस, ठीक है, एक सेकेंड। और वी सी बराबर क्या हो जाएगा? आई एक्स सी। और वी आर बराबर क्या हो जाएगा? I R. अब जैसा कि पीछे के टॉपिक में आप पढ़ चुके हैं, इसका आपको फेजर डायग्राम बनाना पड़ेगा। वैसे फेजर डायग्राम वैसा ही बन सकता है जो उसमें बनाता है, बड़ा बड़ा टेक्निकल होता है इसलिए उसको बनाया नहीं जाता है, सस्ता वाला डायग्राम बनाया जाता है। कैसे बनाएँगे देखिए, ये आपकी करंट है, ये करंट है, तो फेजर डायग्राम कैसे बनाएँगे देखिए, ये करंट है, आप जानते हैं जो रेजिस्टेंस का जो पोटेंशियल होता है वो करंट के साथ सेम फेज में होता है, तो ये आपका वी आर हो जाएगा। वी एल क्या होगा? 90 डिग्री लीड करता है, तो ये हो जाएगा वी एल। इसके पहले वाले टॉपिक्स क्लियर होने चाहिए, L circuit, C circuit, L C, R C सब जो है। और सी वी सी क्या होगा? 90 डिग्री लैग करेगा। अब तीन का रिजल्टेंट है ना, तो सबसे इन दो, इन दोनों को देखिए, इन दोनों का रिजल्टेंट क्या हो जाएगा?
इन दोनों का रिजल्टेंट डिपेंड करेगा वी एल और वी सी की वैल्यू पर। ये मान के चल रहे हैं कि वी एल की वैल्यू बड़ी है, ये मान के चल रहे हैं। न्यूमेरिकल लगाएंगे तो देखना पड़ेगा वैल्यू किसकी बड़ी है। तो इन दोनों का रिजल्टेंट क्या होगा, ये V L minus V C और V L minus V C और वी आर का अगर रिजल्टेंट निकालना है तो यहाँ कहीं होगा रिजल्टेंट, यही तो वी होगा जो आपने अप्लाई किया है। भाई जो अप्लाइड है वो नेट रिजल्ट, नेट पोटेंशियल है ना, तो ये नेट पोटेंशियल होगा। तो वी की वैल्यू निकाली जाए तो क्या होगा, V square is equal to V R square plus, plus V L minus V C का होल स्क्वायर। एक्चुअली हमको निकालना क्या है, हमको निकालना है कि जो, अ, ये LCR circuit है इसमें वोल्टेज और करंट के बीच में कितना फेज डिफरेंस है। ठीक है, ठीक है, आई के साथ आर के साथ करंट सेम चलती है, वी एल से 90 डिग्री होती है, लेकिन रिजल्टेंट जब होगा, इनका जो कंबाइंड, अ, इफेक्ट है उसकी वजह से करंट का क्या होगा। देखिए वी आर को क्या ले सकते हैं, I R का whole square, V I V L को I X L minus V C को आई एक्स सी का होल स्क्वायर। अब आपने क्या किया, आई कॉमन ले लिया सबसे, तो बाहर क्या निकल के आएगा, आई स्क्वायर, यहाँ क्या बचेगा R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर, ये we square हो गया। आई स्क्वायर को उधर डिवाइड में ले आओ तो आएगा V square upon I square is equal to R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। ये ऊपर का डायग्राम रब करेंगे, नोट कर लीजिए इसको पहले। तो जब यहाँ से आप वी अपान आई निकालेंगे, V upon I is equal to under root, ये होगा R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। इसको आप जानते हैं, ये आपका क्या है, एक एक्चुअल में रेजिस्टेंस है, ठीक है, यानी इसको यहाँ पर नाम क्या दिया गया, impedance, Z is equal to under root R square omega, इसको ओमेगा एल करते हैं, इसको वन अपान ओमेगा सी करते हैं का होल स्क्वायर। ठीक है, अब जरा एक चीज़ देखिएगा, कल एक टॉपिक डिस्कस हुआ था, अगर सी जीरो हो जाए तो इन्फिनिटी हो जाएगा, यही था ना। देखिए एक्चुअली यहाँ पर मैथमेटिक्स दूसरी तरीके से लगती है। इधर देखिए सी जीरो हो जाए नहीं, सी एब्सेंट हो जाएगा वहाँ पर, मतलब सी यहाँ पर एब्सेंट होगा। भाई हमने कहा LR circuit है तो सी क्या हो जाएगा, एब्सेंट हो जाएगा, ठीक है, वो सी जीरो नहीं होता है। अब सी जीरो करेंगे तो समथिंग अपान जीरो क्या होता है, इनफाइनाइट, इनफाइनाइट स्क्वायर इनफाइनाइट, तो हमेशा इनफाइनाइट रहेगा, सी वहाँ पर एब्सेंट रहेगा, ठीक है। तो ये आपका इम्पीडेंस होता है, यानी इम्पीडेंस बोले तो रेजिस्टेंस, ठीक है, दूसरी भाषा में अपोजिशन ऑफ करंट, जो भी उसका नाम दे दें, ठीक है, नोट करिए। इसमें जेड निकालने का तरीका क्या है? देखो जेड निकालने का तरीका वही है जो वी निकालने का तरीका था या रिजल्टेंट निकालने का तरीका था। ये इधर एलोंग, इधर जो रेजिस्टेंस होगा, इधर जो रेजिस्टेंस होगा वो क्या होगा, एक्सएल माइनस एक्सी, और ये वाला रेजिस्टेंस कितना होगा, आर। ये रिजल्टेंट रेजिस्टेंस होगा जेड, ठीक है, और ये जो भी ये एंगल बना रहा होगा फाई, इसको इंपीडेंस ट्रायंगल कहते हैं। क्या कहते हैं? इंपीडेंस ट्रायंगल, इसको इंपीडेंस ट्रायंगल कहा जाता है। अच्छा, आप बताइए, ये तो हो गया, अब क्या निकालना है आपको कि वोल्टेज और करंट के बीच में फेज डिफरेंस कितना है। तो वोल्टेज लीड कर रहा है या लैग कर रहा है? लीड कर रहा है। हमने कहा suppose voltage leads with current with phase angle phi. ये लीड इसलिए कर रहा है कि हमने वीएल की वैल्यू वीसी से बड़ी मानी है, हो सकता है वीएल छोटा हो, तो that depends upon the numerical value. वो जब न्यूमेरिकल आप लगाओगे तो वहाँ उसकी वैल्यू के हिसाब से डिसाइड करोगे, ठीक है। तो अगर हम मान लें कि भाई इस डायग्राम के हिसाब से ये लीड कर रहा है, तो टेन फाई कैसे निकलेगा? परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर क्या मानेंगे? V L minus V C. तो ये आएगा V L minus V C upon base कितना होगा? आर। क्या लिख रहा हूँ? We are. तो वी एल बोले तो I X L minus I X C upon I R. I I I I गई, कैंसिल हो गई, तो टेन फाई की वैल्यू क्या हो जाएगी? X L minus X C upon R. ये एक्स एल है, ये एक्स सी है। तो ये आपका फेज डिफरेंस हो गया कि वोल्टेज और करंट के बीच में कितना फेज डिफरेंस है, ठीक है। अच्छा, इन टॉपिक्स में एक चीज़ और कभी-कभी पूछी जाती है जो इसके पहले वाला टॉपिक नहीं लिखा हमने, इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। हमने वोल्टेज का इक्वेशन लिखा था V is equal to V naught sine omega T, जो हमने अप्लाई किया था, ठीक है। तो और ये भी हम जान, जान गए कि करंट और वोल्टेज के बीच कितना फेज डिफरेंस है, फाई। और ये भी इस डायग्राम से क्लियर हो गया कि करंट वोल्टेज से फाइव डिग्री लैग कर रही है। तो कभी-कभी करंट की इक्वेशन पूछ लेते हैं, तो I is equal to कितना हो जाएगा, I naught sine omega T minus phi. जिसके पहले वाले में सब में कर लेंगे आप, भाई जिसमें वोल्टेज आगे चल रहा है यानी करंट पीछे चल रही है, तो करंट में एक माइनस फाइव कर दो, ठीक है। और फाई निकालने का तरीका हमारे पास है टेन फाई। अब टेन फाई से आप कॉस फाई जो भी निकालना होगा, भाई अगर वैल्यू निकालनी होगी तो उसको खोलना पड़ेगा ना, sine A cos B minus cos A sine B. तो आपको साइन फाई चाहिए, आपको कॉस फाई चाहिए, तो टेन फाई से हम ट्रायंगल बना करके निकाल सकते हैं, ठीक है। एक नोट देखिएगा, देखिए पहला ये है कि अगर ये मान लें कि एक्सएल की value if XL is less than XC है, मतलब क्या हुआ, XL is less than XC का मतलब क्या होता है, मतलब वीएल इज, अगर हम आई से मल्टीप्लाई कर दें तो वी हो जाएगा, भाई रेजिस्टेंस कम है ना, तो अगर करंट से मल्टीप्लाई कर दें तो, तो वी हो जाएगा ना, वी और आई आर, यानी VL is less than VC। अगर VL less than VC है तो इसका मतलब क्या होता है, हम्म, नहीं, इसका मतलब इसकी ताकत वी, वी का मतलब क्या होता है, एनर्जी पर यूनिट चार्ज, यानी इसकी एनर्जी ज़्यादा है। तो इस पूरे में जो LCR circuit में है उसमें देखो आर तो बेचारा कॉमन होता है, वो तो एक तार है, उसका रेजिस्टेंस होता है, वो रेजिस्टेंस कम कर नहीं सकता, वो रेजिस्टेंस अपनी कम नहीं करता, कर सकता है। तो इसको कहा जाता है LCR से टू बी कैपेसिटिव, इसको कैपेसिटिव कहते हैं। तो LCR circuit, LCR circuit is known as, circuit is known as capacitive, capacitive कहते हैं इसको।
सर इसके होने से इम्पीडेंस के फॉर्मूले पे तो असर पड़ेगा नहीं।
हैं,
इम्पीडेंस के फॉर्मूले पे तो असर पड़ेगा नहीं।
इंपीडेंस वही रहेगा क्योंकि वो उसका स्क्वायर करना है, V L minus V C, impedance पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन चूंकि बड़ा कौन, वी सी, भाई LCR में बड़ा कौन, वी सी, तो चलेगी किसकी ज़्यादा, हाँ चला व्हाट आर यू डूइंग, तो वो अपना बताएगा ना। दूसरा केस, अगर एक्सएल की वी, एक्ससी की वैल्यू, एक्ससी की वैल्यू लेस देन है एक्सएल के, यानी कि वीसी की वैल्यू लेस देन है वीएल के, तो वोल्टेज किसका ज़्यादा, तो हम सर्किट को कहते हैं इंडक्टिव सर्किट। इज, इसमें है circuit, circuit is known as inductive circuit, circuit is known as, known as inductive circuit, inductive circuit. भाई जैसे होता नहीं कोई बाहर से आया पैसा ऐसा उसके पास ज़्यादा है तो फिर वो, वो जो कहेगा वही, आज जो है छोला बनना चाहिए जी चाचा जी, पता लगा मम्मी का पेट खराब, सबका पेट खराब, लेकिन चूंकि पैसा वाले हैं वो तो छोला ही बनी, लोग खाई हैं बाद में भले बीकासुल खा लें, तो इसमें जो बड़ा होगा वही होगा। आप कह रहे हैं अगर नहीं, मतलब मैं बीकासुल के प्रचार नहीं कर रहा हूँ, मतलब ऐसे एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि जो जिसकी हैसियत बड़ी उसका इंपॉर्टेंस ज़्यादा। अब अगर कह रहे हैं अगर एक्सएल बराबर एक्ससी हो जाए, अगर दोनों बराबर हो जाएं तो दोनों का रेजिस्टेंस बराबर है, रेजिस्टेंस है उसमें, लेकिन दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, कैंसिल कर देते हैं। तो यहाँ पर जेड बराबर क्या हो जाएगा, आर। तो कौन हीरो, रेजिस्टेंस हीरो है, ठीक है। अब आप, अब आप कहेंगे ये वैल्यू कुछ तो है, अरे कुछ है तो आपस में लड़े मरे जा रहे हैं, क्या दिक्कत है, फायदा कौन उठाएगा, आर। तो इसको रेजिस्टिव सर्किट कहते हैं। LCR circuit is known as Resistive circuit, resistive circuit. देखो ये चीज़ें आपके एग्जाम में लगभग नहीं आएंगी, लेकिन जब कभी कोई जिसको कहते हैं कि साइंस उसमें है, फलां कंपटीशन में साइंस आती है, वहाँ छोटी सी बात बोल दिया उन्होंने कि इसको क्या कहते हैं, तो बहुत अंदर तक जब जाओगे तब उसका आंसर निकल के आएगा। ठीक, नोट करिए। अब जब आप LCR पढ़ रहे थे तो टेन फाइव क्या निकाला था आपने, XL minus XC upon R, ये निकाला था ना। तो अब अगर यहाँ कौन बड़ा है, XC बड़ा है, तो यहाँ अगर टेन फाइव की जरूरत पड़ेगी तो क्या निकालेंगे हम, XC minus XL upon R करेंगे। अगर आप वही फॉर्मूला लगाओगे ना XL माइनस XC, तो ये वैल्यू निगेटिव आएगी। अगर इस केस में आपको लगाना होगा टेन फाइव तो क्या लगाओगे, XL minus XC upon R. और अगर इस केस में तो यहाँ तो फाइव बराबर क्या होता है, जीरो, हम जानते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो है कभी कभी यही फॉर्मूला अप्लाई कर दिया जाता है, वैल्यू निगेटिव आ जाती है, तो वैल्यू निगेटिव ये इंडिकेट करने लगती है कि ये वैल्यू छोटी है, दूसरी वैल्यू बड़ी है, तो वो नोट करके लिख दिया जाता है। ठीक है।